जहन से भाईयों को आपका स्वागत मेरी युट्यूब चैनल पर आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से एक नई भरती के बारे में कुछ जानकारी देने वाला हूँ तो आप मेरा वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंट तक जरूर दिखेगा अब भी एक नई भरती आ चुकी है जिसका नाम है SSC MTS and हवलदार भरती अब मैं आपको इसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो सबसे पहले इसका जो application date है यानि कि जब से इसका online स्टार्ट होने वाला है वो इसका हो चुका है 18 जनवरी 2023 से और इसका online की जो last date है वो है 17 फरवरी 2023 तक फिर उसके बाद इसमें exam जो इसका है वो अपरेल में होगा और इसमें जो application fees है वो journal, OBC और EWS के लिए 100 रुपय फीस है और SCST और female category के लिए 1 रुपय फीस नहीं है और इसमें जो age limit है वो इन्होंने इस बार रखी है एक जनवरी 2023 से count होगी age limit फिर जो इसमें minimum age है यानि की इसके फरवरने के लिए minimum age 18 साल है 18 years और maximum age जो है वो 25 से 27 years है post wise फिर इसमें जो total post है वो है 12,523 यानि की 12,523 इसमें total post आई हुई है अब मैं आपको इसकी पूरी post की detail पताने वाला हूँ की किसमें कितनी post है तो सबसे पहले जिसमें हमारी MTS post है उसमें 11,994 वेकेंसी है 11,994 इसमें सिर्फ simple 10th pass educational qualification मांगी गई है और जो हमारी हबलदार की post है उसमें 529 वेकेंसी है इसमें भी simple 10th pass मांगा गया है education qualification और इसमें एक और चीज है इसमें क्या है कि इसमें walking है जैसे हम लोग क्या होता है कि किसी किसी भरती में running होती है तो इसमें walking हम इसमें चलना है तो male के लिए है 1600 meter है 1600 meter 15 minute में है और female के लिए है 1 kilometer 20 minutes में और इसमें height जो मांगी गई है वो male के लिए है 157.5 centimeter और female के लिए जो इसमें height मांगी गई है वो है 152 cm जहन